सामली कोमेंड वल्केम ट्वलीजी व्लोग्स दोस्तों एक टेड़ी टोपी वाले गीदर ने शेर के मुँ में हाथ डालने की बात की है यानि के पाकिस्तान को धमकी दी है ओ भाई साब ये अमन की आशा वाली आंटियों को हमने निकाल दिया है अब नई कौम नया जजबा न तो अपने सपनों का बकसा कंधे पे रखके मुंबई चला जाता है स्टार बनने के लिए ये जंगवंग की बाते तुम लोगों के साथ अच्छी नहीं लगती तुम्हारी लाउंडिया जब जवान होती है तो उसको नच्चलिया बना देते हो ये कपड़े उत्रुआ के कमाओ ये जिसम दिखा के दुनिया में माल बटोरो जो तुम लोगों का काम है जन्वंग की तरफ कहा आ रहे हो ये कोई फिल्म चल रही है क्या अब उठाओ उसको लेकिताओ किसी फिल्म में डायलोग बारने के इसको बड़ा शोक है तुम्हारे पड़ोस में शेर रहता है हम लोगों का जब बच्चा बालिक होता है ना या तो फोजी बन जाता या फिर वह मझाहित बन जाता है और शेरों का शेव उता है शिकार करना हम लोगों के साथ अच्छी लगती है यह बाते यह आटम बं हम क्या तुम्हारी ऑंना के जहेद में के लिए बनवाय थे का तुम्हारी ओरते सुबा सुबा संडास करने खेतों में चली जाती है सोचा ले तो तुम लोगों के पास है नि बातरूम है अब हमारे फोची जब घुज जाएंगे तुम लोगों के खेतों में तो क्या नजारा होगा फील करो ज़ा किस से मरवाओगे हमको आलिया भट से हैं कत्रीना कैफ को बंदूग दोगे के मारो इनको गोली जलाएगे हमारे उपर वो गंदे मेले सस्ते आदमी सोच के बात करनी चाहिए तुम्हारे पडोस में शेर रहता है शेर अजीज बटी करनल शेर खान हाफिस साइद जैसे मरदे मुझाइद यहां पर रहते हिम्मत मत करना यहां पर देखने की और हमारे लोग तो इंतजार करने के कब जंग हो और माले गनीमत में यह आलिया भाट इश्वरिया राय और यह सारी आजाएं यहां पर कुछ सेंसेबल बात करो कुछ दिन हैं यहां पर जीने के तो जी लो हमने अमन की बात की हमारे हम लोग हमारे वजीर आजम ने तुम लोगों के साथ कुछ सेंसेबल बात करते आगे से कुछ तमीज वाली बात करते यह बसोड़ी फिला दी यह गंदी सी बात करके तुमने अब भोग तो ट्